Hey beautiful, क्या आभी अपनी घनी मूझे बनाने के लिए पालर जाने लेजी फिल करते हो? But now no more! क्यूंकि एक मिनिट में इस thread से आप अपलिप कर सकते हो, तो thread को कुछ इस size का लेकर cut कर लेना है और इन दोनों ends को इस तरह से tie कर लूँगी फिर इस thread को इस तरह से 5-6 बार rotate कर लूँगी और अब ये thread बन चुका है kenji अब इस kenji से कचा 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 opposite direction में threading स्टार्ट करूँगी और जितना हो सके tongue की help से skin को stretch करूँगी ताकि cut ना लगे दूसरी side भी same कर लूँगी आप closely देख सकते हो कितने अच्छे से सुरक्षित काले मेरे मूच के बाल पे इस threading किया कमाल अब बच्च कुछी मूच और दाड़ी पे skin stretch करते हुए threading करूँगी और अब redness को calm down करने के लिए icing कर लूँगी और फिर moisturizer से इस तरपाई गई skin को massage से आयराम दे दूँगी आप देख सकते हो redness और बाल दोनों की बाई बाई हो चुकी है तो यह रहा final look वीडियो पसना है तो like and subscribe